कहते हैं कि इश्वर को नमन करने से उसके आगेशी जुकाने से प्रभू की अराधना यग हवन से मन को असीम शांती मिलती है इसी मनों की शांती के लिए आजमकड के बद्धोपूर में श्रिमत भागवत कथा वसापताइक यगे का आयोजन हुआ आजमकड के सदर तहसे लिस्तित बद्धोपूर गाव में श्रिमत भागवत वो महायगे का आयोजन पहले बार किया गया इस तरह का आयोजन गाव में पहले कभी नहीं किया गया था आयोजन के दोरान गणेश जी महराज व्यास द्वारा भक्तो को भगवान श्री कृष्णी की सभी लिलाओं के बारे में विस्तार से जानकारी दी श्री कृष्णी ने द्वारिगा धीश वनने के बाद विकिन लिलाओं की रचना की कथावाचक श्री गनेश जी महराज मौरिशस तक कथाव वाकहन में मषूर है मौरिशस में विजाकर उन्होंने भकतों को भगवान श्री कृष्ण की लिलाओं से अवगद कराया है ऐसी छवी के श्री गनेश जी महराज ने ये आयोजन आजमगर के बद्धोपुर गाउं में रखवाया क्योंकि वह भी पावन भूमी बद्धोपुर गाउं के ही रहने वाले हैं ये पूरा आयोजन एक सब्ता तक चलने वाला है जिसमें श्रीमत भगवत का था वह महायग का आयोजन किया गया ये आयोजन प्रतीक दिन सुबह और शाम चलता रहेगा इस पूरे कारिक्रम का आयोजन आजमगर के बद्धोपुर के ही रहने वाले पंडित ब्रिगोनात उपाध्याय संयोजक पंडित क्रिश्ननंद उपाध्याय कोशाद्यज शिवाश्रे उपाध्य और भगवान के प्रसाद को ग्रहण करेंगे